Hello and welcome to the studio members. Minda Industries को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। मिंडा इंडस्ट्रीज़ को समझने से पहले एक स्ट्रक्चर हम आपको बताएंगे, उसको समझने की कोशिश कीजिएगा। और ये स्ट्रक्चर सिर्फ इसी स्टॉक में नहीं, आप किसी भी स्टॉक में लगा दो आपको सभी जगह वर्क करता हुआ दिखाई पड़ेगा। लेकिन दूसरी चीज़ हम बोलेंगे कि मार्केट की कंडीशन उस वक्त की देख लेनी है। सिर्फ स्ट्रक्चर ही काम नहीं करेगा, आपका स्टॉक सिलेक्शन भी काम करेगा, आपके कंफर्मेशंस भी काम करेंगे, आपका trend आइडेंटिफिकेशन भी काम करेगा, एंट्री, एग्जिट, स्टॉप लॉस, सारी चीज़ें मिल करके एक साथ काम करेंगी। ऐसा नहीं कि किसी भी एक पॉइंट को आपने पकड़ लिया और उसको देख करके आप ट्रेड एग्जीक्यूट करने लगे। मार्केट के साथ जितना ज़्यादा टाइम आप एक्सपेंड करोगे उतना ही ज़्यादा मार्केट आपको सिखाएगी। ये जो लेवल हमने ड्रॉ किया है, एक तरह से ये मेरा एक सुपर रेजिस्टेंस लेवल है। अभी कोई भी स्टॉक एक सुपर रेजिस्टेंस लेवल्स के पास में जब होता है, जब जब प्राइस हमारा हमारे इस लेवल के पास आएगा, इसके अंदर आपको रिजेक्शन देखने को मिलेगा, जब जब प्राइस आ गया यहाँ पर। अब इसमें एक चीज़ देखिए कि जब प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ गिर रहा है तो इसकी वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं, पहली चीज़। दूसरा, प्राइस जैसे ही मेरा मेरे रेजिस्टेंस लेवल्स के पास में पहुंचता है, यहाँ से इसके अंदर गिरावट देखने को मिलती है। इसका मतलब क्या है कि प्राइस में एक लेवल ऐसा है कि जहां से प्राइस हमारा बार बार डाउन साइड की तरफ गिर रहा है। क्लियर नहीं इतनी सी चीज़? ये मेरा एक रेजिस्टेंस लेवल है। अब हमने कल का वीडियो अगर आपने देखा हो, देखिए जितने वीडियोस वगैरह हम अपलोड करते हैं ना, छोटे छोटे कई सारे पॉइंट्स होते हैं, आप उनको गौर से देखोगे ना तो बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी। अब ये रेजिस्टेंस लेवल अगर कोई इंपॉर्टेंट लेवल है, कल की वीडियो में हमने बताया था, अगर कोई लेवल आपको बहुत इंपॉर्टेंट है तो उसको मार्केट ऐसे ही ब्रेक नहीं करेगी। वहाँ पर आपको अच्छे खासे वॉल्यूम्स के स्ट्रक्चर्स दिखाई पड़ेंगे, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखाई पड़ेंगे प्राइजेस के साथ। याद है ना, कल देखिए शायद ट्वेंटीन्थ ऑफ अक्टूबर की कोई एक कैंडल थी, ट्वेंटीन्थ की कैंडल थी आई होप, कि जिसको प्राइस ने कितनी ज़्यादा वॉल्यूम्स, कितनी हैवी volume के साथ ट्रेड किया था, ब्रेक किया था, और कल उसी कॉन्फिडेंस के साथ हमने उस ट्रेड को एग्जीक्यूट किया। सेम चीज़ आज तक हमें मालूम है कि ये वाला लेवल मेरा इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये हायर टाइम फ्रेम पर भी प्लस डे टाइम फ्रेम की जो हमारी एनालिसिस उसको भी अगर हम ऐड करें तो मेरा ये एक अच्छा से लेवल निकल के आता है। प्राइस ने मॉर्निंग में आज बहुत ज़्यादा volume के साथ इसका ब्रेकआउट किया था अब, और मॉर्निंग में यहाँ से आपको हायर हाइज लगते हुए दिख गए कि प्राइस ने 9:15 की कैंडल का हाई भी ब्रेक कर दिया। अब यहाँ पर वॉल्यूम्स और प्राइजेस के जो स्ट्रक्चर्स हमको दिखाई पड़े कुछ इस तरह के स्ट्रक्चर्स थे कि प्राइस ने हैवी प्राइस मूवमेंट और हैवी volume के साथ हमारे इस रेजिस्टेंस लेवल्स को अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट कर दिया। इतनी चीज़ क्लियर। अब देखिए वापस से प्राइस में हमने आपको बताया था लोअर लो लोअर हाइस और हायर हाई हायर लो। ऐसा नहीं है कि प्राइस ने हमारा हमारे इस लेवल को volume के साथ ब्रेकआउट कर दिया तो अब हम इसको बाई कर लेंगे, नहीं, अब हमें यहाँ पर रुकना होगा अपने कंफर्मेशंस के लिए। ऐसा तो नहीं है कि ये एक फेक ब्रेकआउट है, फेक ब्रेकआउट भी तो होता है ना, फेक ब्रेकआउट है और प्राइस अगेन जब हमारा अंदर की साइड में आने की कोशिश करे तो इससे ज़्यादा वॉल्यूम्स जनरेट हो जाएं और प्राइस मेरा नीचे की तरफ गिर जाए, ऐसा भी तो हो सकता है ना। हम वेट करते हैं। इसके बाद में क्या हुआ कि प्राइस ने जैसे ही मूवमेंट डाउन साइड की तरफ शो किया, इसके अंदर वॉल्यूम्स कम होने लग गए। रिट्रेसमेंट का वेट लोअर टाइम फ्रेम पर अपने एंट्री के कंफर्मेशंस के वेट, मतलब कि लोज मेरे प्रोटेक्ट हो रहे हैं और यहाँ पर बायर्स की संख्या हमें ज़्यादा दिख रही है, हम तभी ट्रेड अपना एग्जीक्यूट करेंगे। इन्हीं जगह पर हमें ज़रूरत पड़ेगी अपने एंट्री कंफर्मेशन, इन्हीं जगहों पर हमें ज़रूरत पड़ेगी हमारे trend कंफर्मेशंस के और स्टॉप लॉस कंफर्मेशंस के। ओके, दोनों चीज़ आइडेंटिफाई करने के बाद में अब हम यहाँ पर अपना ये ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। आई होप जिस तरह से हमने ये सारी चीज़ें आपको समझाई आपको क्लियर हुआ होगा। अब चलते हैं सीधे चार्ट के ऊपर। अब जब इतनी सारी चीज़ें हमने आपको ड्राइंग में समझा दी तो अब हम चार्ट पर क्या करना है, चार्ट पर हम लोग और अच्छी तरह से समझेंगे, यहाँ पर टारगेट्स किस तरह से आइडेंटिफाई करेंगे और डे टाइम फ्रेम को और अच्छी तरह से हम रीड करने की कोशिश करेंगे। देखिए सबसे पहले आते हैं day time. Day time frame पर जिन लेवल्स को हमने आपको बताया, अब देखिए इन सभी लाइन्स को हम कर देते हैं डिलीट। यहाँ पर 880 का एक रेजिस्टेंस नंबर है, हम इसको कर लेते हैं ड्रॉ। देखिए ये मेरा एक रेजिस्टेंस है, क्लियर है ना कि प्राइस मेरा, और ये वो बड़ी वाली कैंडल है जिसको सबसे पहली बार रिजेक्ट किया गया था अप साइड से डाउन साइड की तरफ। एंड इसके बाद में इस लेवल ने अपना काम किया है और प्राइस जब जब हमारे इस लेवल के पास में गया है, प्राइस यहाँ से डाउन साइड की तरफ फॉल। यहाँ से जब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया तो वॉल्यूम्स हमारी इंक्रीज हुई। अब यहाँ से चलते हम लोग सीधे लोअर टाइम फ्रेम पर। देखिए लोअर टाइम फ्रेम पर जो सबसे लास्ट हमारी कैंडल है ना, ये रेड वाली कैंडल, इसके ऊपर जब मार्केट हमारी निकलने लग गई, क्योंकि हमारे लेवल्स को तो अप साइड की तरफ मॉर्निंग में ब्रेक कर दिया गया था, प्राइस डाउन साइड की तरफ आया और इस वाली कैंडल के ऊपर जैसे ही हमारी मार्केट निकली है, हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। एग्जैक्ट जो हमारा यहाँ पर ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं, सो ओपन है एंड पोजीशन बुक, पोजीशन बुक में ओके, तो 2800, 2900 के अराउंड हमारा प्रॉफिट यहाँ पर चल रहा है एंड प्रॉफिट को चलने देते हैं। बट ओवरऑल जो यहाँ पर हमारी एनालिसिस थी, देखिए एंट्रीज़ के जो कन्फर्मेशन है अपने यहाँ पर एंट्री हमने कितने पर ली अपनी एंट्री ही देखने आए थे और एग्जैक्ट जो आज का हाई है अगर हमें मार्केट यहाँ तक लेकर के जा सके ना तो बहुत अच्छा रहेगा, हमें एक अच्छा टारगेट अप साइड की तरफ मिल सकता है बिकॉज वॉल्यूम्स भी ठीक ठाक आए हैं एंड प्राइजेस के जो मूवमेंट हैं, प्राइस अपने लोस को प्रोटेक्ट कर रहा है और हाइज को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। देखिए यहाँ पर low protected, low protected, low protected, highs break हो रहे हैं। ओके, तो मार्केट अगर अपने इस वाले रेजिस्टेंस को और लास्ट में अपने इस वाले रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगी तो मूवमेंट आप देख सकते हो कितने अच्छे मूवमेंट आएंगे। ओके, कोई बड़ा मूव होता है या फिर हम कोई एक्शन लेते हैं इसके अंदर तो आपको इन्फॉर्म करें। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको आप ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। थैंक यू एंड वेट करते हैं। मार्केट की मूवमेंट सेम एज एक्सपेक्टेड, ये रुकने का नाम नहीं ले रही है। इस वक्त का जो अपना प्राइस मूवमेंट चल रहा है nine hundred and thirty rupees fifty पैसे का चल रहा है एंड ओवरऑल जो इस वक्त का अपना प्रॉफिट है 30,000 के अराउंड हम इसके अंदर प्रॉफिट में बने हुए हैं, 29,000। अभी तक हमने इसके अंदर कोई भी अपना ऑर्डर नहीं लगाया है। हमारा जो पेंडिंग ऑर्डर है, स्टॉप लॉस ऑर्डर, वो पेंडिंग पड़ा हुआ है eight sixty eight point nine zero का। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो कि किसी भी तरह का कोई टारगेट ऑर्डर अभी तक हमारा नहीं लगा है, जो कि अब समय है हमारा यहाँ से बाहर निकलने का। सो 913.55 अब हम यहाँ से एग्जिट होते हैं बिकॉज 915 एक रेजिस्टेंस है मिंडा इंडस्ट्रीज़ के लिए। यहाँ पर हम अपना एक ऑर्डर लगाते हैं नौ सौ ग्यारह रुपये पचास से नौ सौ बारह, नौ सौ ग्यारह, नौ सौ ग्यारह, नाइन वन वन पर लगाते हैं, 911 इमरजेंसी नंबर <laughs> 911।
Okay, nine one one, nine one one लीजिए, ऑर्डर्स निकल रहे हैं अपने, कुछ ऑर्डर्स निकल चुके हैं। Six ninety two, very good, okay ठीक है, ठीक है, सेवेंटी थ्री ज़ीरो, परफेक्ट। सारे ऑर्डर्स निकल चुके हैं। Twenty seven thousand two hundred and sixty three rupees का ओवरऑल प्रॉफिट हमारा आज का। एक ब्यूटीफुल ट्रेड, एक अच्छा trading सेटअप, एक अच्छी ट्रेड एनालिसिस, टारगेट की आइडेंटिफिकेशंस भी सही रही हैं एंड जिस लेवल पर हम निकलना चाहते थे nine zero three point seven five, price ने हमको उससे भी ऊपर जाकर के एक अच्छा सेल दिया। सो, आज का ट्रेड एग्जीक्यूशन वाकई में कमाल था एंड ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है आप लोग देख सकते हो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के अराउंड हम प्रॉफिट के अंदर बने हुए हैं। सो ऑर्डर को एक बार चेक कर लेते हैं। परफेक्ट, एक भी ऑर्डर हमारे पास बचा नहीं है। सेवन सिक्सटी थ्री क्वान्टिटीज़ का ऑर्डर था, सारा का सारा हमारा निकल चुका है। फाइव हंड्रेड क्वान्टिटीज़ का ये वाला ऑर्डर लगा था। सबसे पहले देखिए यहाँ पर एट हंड्रेड क्वान्टिटीज़ का हम ऑर्डर लगाने वाले थे, तो एट हंड्रेड में से कुछ प्रॉब्लम हुई जिसमें से हमने कुछ ऑर्डर अपना कैंसिल कर दिया एंड नेक्स्ट प्राइस के मूवमेंट का हम वेट करने लगे थे बिकॉज और हमें सस्ता प्राइस मिल रहा था, तो वहाँ पर हमने फिर फाइव हंड्रेड क्वान्टिटीज़ का ऑर्डर अपना लगाया। आज का trading सेटअप एक बहुत अच्छा trading और एक सेटिस्फाइड ट्रेड था। So thank you, I hope कि आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और आपने ज़रूर इससे कुछ ना कुछ सीखा होगा। देखिए फिर से हम बोल रहे हैं, सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं आपके एनालिसिस के ऊपर, सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं आप मार्केट में क्या सोचते हो। ऐसा ही नहीं है किसी ने बताया आपने कर लिया, ऐसा ही नहीं है कि किसी ने आपसे कहा सेल कर दो, आपने सेल कर दिया, बाय करना है बाय कर लिया, मन हुआ बाय कर दिया सेल कर दिया, ऐसा नहीं। आपके पास अपना एक प्रॉपर trading सेटअप होना चाहिए। आज से एक या डेढ़ साल पहले जो चीज़ें हम समझाया करते थे, जो चीज़ें हम पढ़ाया करते थे, अभी उससे भी ज़्यादा आगे जा कर के हम लोग काम कर रहे हैं। ऐसा होता है ना कि हमें हमेशा अपडेट रहना पड़ेगा, हमें हमेशा अपने आप को अपग्रेड करना पड़ेगा। अब अपग्रेड करने का मतलब ये नहीं कि आप रोज़ रोज़ अपने सिस्टम्स को चेंज करो, नहीं, अपने सिस्टम को और स्ट्रांग बनाना पड़ेगा। अब देखिए कल से पहले क्या हुआ था, जब हमने फ्राइडे को ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था या शायद मंडे को ट्रेड एग्जीक्यूट किया था अपना, तो उसमें कुछ हमको लॉस हुआ था अराउंड एटीन हंड्रेड रुपीज़ या फिर twenty two, twenty two hundred के अराउंड लॉस हुआ था। क्या रीज़न था, एनालाइज करना पड़ेगा ना। आज हमने क्या किया, जबकि एक स्टॉक इतना चल चुका है फिर भी हमने इसको बाई साइड में ट्रेड एग्जीक्यूट किया। क्या था, माइंडट्री का रिजल्ट है। अब रिजल्ट है, देखिए इसका रिजल्ट कुछ बहुत खास नहीं, कुछ पाँच परसेंट के अराउंड इनकी सेल कम हुई है, तो नॉर्मल है, ना ही बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट है ना ही बहुत बुरा है, लेकिन रिजल्ट था, लोगों की नज़र है इसके ऊपर। परफेक्ट। सो ग्रो करते रहिए ऐसे ही और डे बाय डे सीखते रहिए, समझने की कोशिश करते रहिए मार्केट। तब तक के लिए good bye and we will meet again.